बिन नहरता श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा बेवी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इन तीनों को आपकी आवश्शक्ता नहीं है और इसलिए हमें यहां से शीग्र अतिशीग्र प्रस्थान कर लेना चाहिए अरे इस सुंदरी के हाथ में जो कुछ भी है उसका एक घूट पान करने में कोई समस्या नहीं है इसलिए उड़िए जा का गहात ऑ 한फए सब्सकेशन के प्राट करने मारत ही झाल gdzie राटी है वास्तविक आनन्द से दूर थे हम, आज सुक का आनन्द ना रहा है। यदि आपको यहां से लटा देते, तो हमारे जीवन की सबसे बड़ी भूल होती। आपने उचित कहा था, कि वास्तविक अमृत तो यह है, यह, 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 मदिरा। यह संदर्य, यह, रित्य, यह, आनन्द, यह, मदिरा। तो आज से भक्ति नहीं भोग होगा, मदिरा का भोग। आज से यहां पर चर्नामृत पान नहीं होगा, परंतु मदिरा पान होगा। त्रिपुरा सुर की रक्षा करने वाली आपकी भक्ति की ढाल अब नश्ट हो चुकी है, पिताश्री। स्पष्ट कर दिया है उन्होंने कि अधर्म की प्रती है उनकी वास्तविक भक्ति। तो प्रभु इसके पूर्व की उनकी असुर से न जीवित हो। उनके पूर सीधी रेखा से बाहर आएं और असुर सहस्त्र वर्षुर तक सर्वत्र विनाश करें। उनका अंत कर दीजिए। प्रणाम पूभाजी। महादेव, गणेश ने बड़ी ही चतुराई से समय रहते उनका सत्यो जागर किया है। अन्यथा बहुत विलंब हो जाता। विलंब तो अभी भी हो रहा है। इसलिए समस्त देवी देवताओं की ओर से नप्रार्थुना करता हूं महादेव की सासुर उपद्रव को उत्पन होने से पूर्व रोख दीजिए। निर्गुन निर्विकल्पम बंबंबं भूले। महाकाल कालं कृपालं बंबं भूले। जग के हित में गरल पान करने वाले। शत शत वार नमन शंकर होले भाले। इंतू पापी दंभी हिंसक अन्याई। ऐसे हो सकता है शिव का अनुयाई। ऐसे शक्से जग को मुक्ती दिलवाएं। इस पापी के काल स्वरूप में आ जाएं। मिर्गुन निर्विकल्पम बंबंबं भूले। महाकाल कालं कृपालं बंबं भूले। स्वाहाँ! स्वाहाँ! Madira लाओ, संद्री! Madira! और Madira पिलाओ! आनंद! Sundari! अथी, आनंद! आनंद! क्या नित्त है? वाह! क्या नित्त है? अथी, आनंद! Madira पीके नित्त देखने का आनंदी अप्वत होता है वाह! दालो, Madira! वाह, संद्री, वाह! और Madira पिलाओ, और नृत्त करो! मेरा कार्य यहाँ पूर्ण हुआ महादेव पुत्र श्री गनेश ने अपनी बुद्धी का अचूक वार किया है इन तीनों दुष्टों पर हुआ महादे! हर हर महादे! हर महादे! हर हर महादे! हर हर महादे! हर हर महादे! तिरिपुरसुर का वास्तविक चरित्र स्पस्ठ हो गया है उनका कुटील भी बरायेवी अब किसी से छिपा नहीं गनेश के परियासों से तिर्पिरासुर का सत्य हो जागर हो गया है इसलिए उनका अंत करने को तक पर हूँ मैं किन्तु इसके लिए मुझे उबान चाहिए जो बाण बाण नहो और वो बाण उस धनुष से चले जो धनुष धनुष नहो और महादेव ऐसा उस रत पर आरूड होकर करे जो रत रत नहो ये सभी कौन प्रस्तुत करेगा पिता श्री मैं प्रस्तुत करूँगा उठ एसा रत थनुष और बाण तहां धूंडो कि तो मैं समझ गया जो रत रत ना हो उस रत का निर्मान कैसे होगा मा जिस प्रकार सूर्यदेव की रत में लगे अश्व केवल अश्व नहीं अपितु उर्जा के साथ रंग के प्रतीक हैं तथा गायत्री व्रिहती उष्निक जगती त्रिष्टुक अनुष्टुक और पंक्ति ये साथ छंद अश्व हैं उसी प्रकार पित्ताश्री का रत भी रत नहीं होगा अपितु स्वयम देवता होंगे और देवताओं के इस रत का निर्मान करने के लिए मुझे ब्रह्मांड के सबसे स्रेष्ट और कुशल शिल्पी विश्व कर्माजी की सहायता चाहिए होगी मैं प्रस्तुत हूँ गणेश जी ये तो मेरा परम स्वभाग्य होगा उचित है फिर सभी का आशीष लेकर हम रत निर्मान का कारिय प्रारंब करते हैं त्रेपुर में ये को ला हल कैसा मोर्क थोड़ी और प्रतेक्षा नहीं कर सकते थे अवश्य ही गणेश का चल है ये मुझे यग्ये को शीकृता से संपन्द कर असुर सेना चाग्रित करनी होगी त्रेपुर की रक्षा का मात्र यहीं उपाय है ओम ब्रीम ब्राम त्रेम त्राम स्वाहाँ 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 हे पार्वति नंदन गणेश मैं विश्व कर्मा देव शिल्पी होकर भी ये कल्पना नहीं कर सकता कि धनुष, बान और रत का निर्मान हम कैसे करेंगे जिसकी हमें आवशक्ता है जो हो भी और ना भी हो ये कैसे संभव है हमारी बुद्धी और निपूंटा ये संभव कर देगी विश्व कर्मा जी हम ऐसे सर्व देवों में रत का निर्मान करेंगे जो रत नहीं है सर्व देवों में रत? हाँ विश्व कर्मा जी वो रत जो सर्व लोक में और सर्व भूत में हो जिसके दाहिने चक्र में स्वयम सूर्य देव और रध के चक्र की तिलियों में 12 आदित्य विराजमान हो रत के बाये चक्र में चंद्रमा हो और उसकी सोला तिलियों में चंद्रदेव की सोला कलाएं बसेंगी और सभी नक्षत्र भी रत के चक्र के साथ साथ चलेंगे संपून अंतरिक्ष रत का अग्र भागो मेरे पिताश्री महादेव के भार को मंदरा चल के अतिरिक्त कोई नहीं समहाल सकते इसलिए रत के बैठने के स्थान पर मंदरा चल हो मा गंगा आदी सभी श्रेष्ट नदियां अपने नारी रूप में रत पर स्थित होकर चंवर डुलाएंगी चारों वेद उस रत के चार अश्व होंगे वायू देवरत के आगे आगे चल कर रंबेरी बजाएंगे ब्रह्मधेव रत के सार्थी होंगे ओमकार उनके चाबुक बनेंगे और आटार रत का छत्र बनेगा। समवतसर रत का वेग और मुहुरत उसकी रसी होंगे स्वर्ग और मोग्ष रत की द्वजा काम देनों और एरावत की पतनी अब भ्रामू रत के जुए के अंतिन छोड़ पर स्थित होंगे और पंच भूद इस रत के बल बनेंगे। तो देवशिल्पी विश्व कर्मा जी उस रत का निर्मान हो गया ना जो रत नहीं है। आपकी पुद्धी और आपकी कल्पना अतुलेन यह है। अधुद है प्रभू। धन्यवाद विश्व कर्मा जी। आइए अब हम धनुष का निर्मान करते हैं। नाना जी शैल्राज हिमालय धनुष का धाचा बने। और श्रीहरी नारायन के शैया शेशनाग जी उसकी प्रत्यंचा। तो वो धनुष भी प्रस्तुत हो गया ना विश्व कर्मा जी। जो धनुष नहीं है। अब बाण। त्रिपुर को नश्ट करने वाले बाण। स्वयम जगत के पालनहार मामा जी नारायन हो। और सभी अप अवित्रताओं को मिटाने वाले अगनी देव बाण की नोक बने। तो देखा विश्व कर्मा जी। निर्माण हो गया ना बाण। जो बाण नहीं है अब इनको पिताश्री के पास ले चलते हैं। युक्ती त्रिपुर के संहार को लगाए। अध्विती ये अध्भुत सा इकरत बनाए। हिमालयव शेश नाग से बना धनूशा। श्री विश्णू स्वयम बाण बन गए विशेशा। पिताश्री प्रस्तुत है वो रत जो रत नहीं है। वो धनूश है ये जो धनूश नहीं। और ये लीजिए वो बाण जो बाण नहीं। वो धनूश नहीं। वो धनूश नहीं। वो धनूश नहीं। वो धनूश नहीं। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हाद हो बान मक्री आद क्षियमा है है महारे। है है महारे। है महारे। है है है महारे। वं ढम तरिंटे अंमी प्रीम्चा फ्याओ कर्वा हा टो फ्यार को रिंटे ग्राँश्य अर है व्यक्ति यदी सच्चे मन से और दृता के साथ प्रयास करें तो सफलता के मार्ग एवं साधन मिल जाते हैं झाल